हेलो बच्चों, यहाँ पे हम लोग आपको किसी भी नंबर को 11 से मल्टीप्लाई करने की शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं। ये शॉर्ट ट्रिक स्टार्टिंग में थोड़ी सी लेंदी लगेगी, लेकिन जब आप इसकी कई बार प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपको बहुत ही हैंडी और आपकी कैलकुलेशन को बहुत ही फास्ट बनाने वाली है। देखिए, जैसे ये नंबर है आपका two five seven three eight nine, इसको आपको इलेवन से मल्टीप्लाई कराना है। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जिस नंबर को मल्टीप्लाई कराना है उसकी लास्ट डिजिट को एज इट इज़ नोट कर लो। नाइन था, नाइन को हमने एज इट इज़ रख दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, हर डिजिट को उसकी लेफ्ट डिजिट के साथ ऐड कर देना है। नाइन को एट से ऐड किया तो कितना आ गया, सेवनटीन। सेवनटीन का सेवन हमने नीचे नोट कर लिया और वन ऊपर ले लिया, कैरी वन, ठीक है। उसके बाद एट की लेफ्ट हैंड डिजिट कौन सी है, थ्री। तो एट को थ्री से ऐड किया तो एट प्लस थ्री कितना हो गया, eleven. Eleven plus one twelve. तो ट्वेल्व का टू हमने नीचे ले लिया और कैरी वन ऊपर रख दिया, ठीक। उसके बाद थ्री तक एडिशन हो चुका था, थ्री के लेफ्ट में कौन है, सेवन। तो three plus seven ten, ten में वन ऐड करोगे तो इलेवन, इलेवन का वन हमने नीचे लिया और कैरी वन ऊपर पहुंचा दिया। अब सेवन तक ऐड हो चुका था तो सेवन को उसकी लेफ्ट हैंड डिजिट फाइव से ऐड करेंगे, सेवन प्लस फाइव कितना हो गया, twelve, twelve plus one carry था थर्टीन, तो थर्टीन का थ्री नीचे ले लिया, कैरी वन ऊपर पहुंचा दिया। फाइव तक ऐड हो चुका है, फाइव की लेफ्ट हैंड डिजिट है आपकी two, five plus two seven हो जाता है और सेवन का वन से ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, एट। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ आपके नंबर ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन आपको हर नंबर को लेफ्ट डिजिट से ऐड कराना है। तो टू के लेफ्ट में कोई नहीं है तो हमने जीरो ले लिया, तो टू को जब जीरो से ऐड करेंगे तो टू प्लस जीरो कितना हो जाएगा, टू। और इस तरीके से आपका ये पूरा का पूरा कैलकुलेशन कंप्लीट हो जाता है और आपका two eight three one two seven nine ये आपका रिजल्ट आ जाता है। आप इसको कैलकुलेटर से क्रॉस चेक कर सकते हैं। Thank you very much.